चैनल में आपका स्वागत है। तो CDS bipin Rawat जी जो हैं हमारे, उनका हेलीकॉप्टर क्रैश होने की जो खबर है वो पूरे इंटरनेट में तूफान की तरह फैल गई है। इसी में ही अगर हम बात करें कि अगर ये हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ कहाँ है, तो ये तमिलनाडु में नीलगिरी और कोयम्बटूर के बीच में एक जगह है कुन्नूर। तो कुन्नूर उस जगह पे ये हेलीकॉप्टर जो है वो क्रैश हुआ है। बात यह आती है कि C D S chief of defence staff, इनकी भूमिका क्या है, उनकी यात्रा में क्या प्रोटोकॉल follow होता है। और आपने ये बात ध्यान दी होगी कि एकदम से ये सब बातें जो हैं वो सीधा जनता तक नहीं पहुंचाई जाती, इसके लिए बहुत बहुत सारे रीज़न होते हैं और क्या प्रोटोकॉल follow किया जाता है, ये इन सब के बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि हम बात करें इस हेलीकॉप्टर की, तो हेलीकॉप्टर का जो नाम था वायु भारतीय वायुसेना का, ये M I seventeen V five helicopter था, जो बुधवार यानी आज जो है तमिलनाडु के कन्नूर में जो है, कन्नूर एक जगह है वहाँ पे, वहाँ पे क्रैश हो गया। वायुसेना में हादसे की पुष्टि की गई है और ये बताया गया है कि इस हेलीकॉप्टर में CDS bipin Rawat और उनकी पत्नी मधुलिका रावत समेत 11 लोग मौजूद थे, यानी टोटल जो है 13 लोग जो हैं इस हेलीकॉप्टर में थे। वायुसेना ने हादसे का कारण जानने के लिए जांच के आदेश दिए हैं। देश जनरल रावत समेत हेलीकॉप्टर में सवार सभी लोगों के बारे में जानने के लिए बेचैन है। इस हादसे में को लेकर रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने रावत की बेटी से मुलाकात की है और रक्षा मंत्री इस बारे में बुधवार को, गुरुवार को संसद में बयान भी देंगे। अब बात करें कि bipin Rawat जी जो थे हमारे, वो उनको ये CDS का पद कब मिला था, तो CDS का पद जो है उनको दो दो हज़ार बीस में इनको मिला था, जिनका कार्यकाल जो है तीन साल का है, यानी तीन साल के बाद में 2023 में जो है वो दोबारा से चेंज होना था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 15 अगस्त 2019 को लाल किले की प्राचीर से देश की तीन सेनाओं के बीच बेहतर तरीके से तालमेल बिठाने के लिए चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी CDS के पद की घोषणा की थी। और इस पद की ज़रूरत क्यों पड़ी थी, इसके अगर हम ऊपर बात करें तो 1999 में एक कारगिल का युद्ध हुआ था, जिसके बाद में 2001 में ग्रुप ऑफ मिनिस्टर ने इस जब इसकी समीक्षा की तो ये तीनों सेनाओं के बीच में बेहतर तालमेल की कमी देखी गई इसमें, और ये बताया गया कि इस युद्ध में और भी अच्छा परफॉर्म हो सकता था, बस इसमें तालमेल की थोड़ी बहुत कमी है, तो बीच में एक ऐसे इंसान को होना ज़रूरी है जो इसमें तालमेल बैठा सके। इस समिति की अध्यक्षता उस समय जो है तत्कालीन उप प्रधानमंत्री जो कि लाल कृष्ण आडवाणी जी थे, उन्होंने की थी। तो उस वक्त CDS का पद बनाने का उन्होंने सुझाव दिया था, लेकिन उस समय आपको पता होगा राजनीतिक कार, कारणों से राजनीति जो थी, हम ये बोल सकते हैं कि हर बार ये होता है कि एक पक्ष होता है, एक विपक्ष होता है, तो सहमति पूरी तरह से नहीं बन पा रही थी। सहमति नहीं बन पा रही थी तो राजनीतिक असहमति के कारण जो है ये चीज़ जो है वो नहीं हो पाई थी।
लेकिन उसके बाद जो है अब 2020 में ये चीज़ जो है, क्योंकि हमारी जो सरकार आई है, नरेंद्र मोदी की जो सरकार आई है, उसमें पूरी तरह से हम ये कह सकते हैं कि मेजॉरिटी वाली सरकार है और इन्होंने बहुत ही ईजिली ये काम करके भी दिखा दिया। अब CDS की अगर हम बात करें तो CDS की शक्तियाँ है क्या? चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ हम इसको कहते हैं, तो इनकी शक्तियाँ है क्या? तो जनरल रावत जो हैं वो बतौर CDS रक्षा मंत्रालय और तीनों सेनाओं के बीच एक समन्वयक की भूमिका निभा रहे हैं। यानी उनका काम इतना है कि उनको तीनों चीज़ों को जो है वो कंबाइन करके रखना है और तीनों के बीच में एक प्रोटोकॉल जो है वो follow करवाते हैं। प्रोटोकॉल से मीनिंग क्या है इसमें कि हर जो फोर्स है वो सही तालमेल से बैठे और उसमें सबके बीच में एक बीच में मैं बोल सकता हूँ मीडिएटर का कार्य जो है, मीडिएटर जो होते हैं वो जनरल रावत करते हैं। सैन्य मामलों के नवनिर्मित विभाग जैसे department of military affairs DMA के जो हैं ये प्रमुख हैं। वे रक्षा मंत्री के प्रधान सैन्य सलाहकार के रूप में भी कार्य कर रहे हैं इस समय। उनका किसी सैन्य कमांड पर कोई नियंत्रण नहीं था और वे सीधे ही किसी भी सेना को कोई आदेश नहीं दे सकते थे। यानी जो जनरल रावत हैं उनका कोई भी अभी तक अगर हम बात करें CDS के, के तौर पर उनका कोई नियंत्रण नहीं है उसमें, वो एक तरह के समन्वयक हैं, यानी एक तरह का बस वो तालमेल, मैं एक तरह से बोल रहा हूँ मीडिएटर की तरह से वो काम करते हैं। वो किसी की सेना को आदेश नहीं दे सकते कि आप ऐसा करिए या ऐसा करिए, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें CDS की भूमिका है क्या, तो सशस्त्र सेनाओं के ऑपरेशन में आपसी समन्वय के वो और उसके लिए वित्त प्रधान प्रबंधन की है, मतलब जो भी पैसा लगेगा या जो भी उसमें तालमेल बैठाने या कुछ भी चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी तो वो उनको करना है। इसके अगर पैसे की बात करें तो ये भी सारा का सारा इसका जो प्रबंध है वो CDS ही करता है, ठीक है। तो CDS की भूमिका सशस्त्र सेनाओं के ऑपरेशन में आपसी समन्वय और उसके लिए वित्त प्रबंधन की तो है। इसके साथ ही CDS तीनों सेवाओं के सेनाओं के प्रमुख की कमेटी के स्थायी सदस्य भी होते हैं, स्थायी अध्यक्ष हैं, यानी इनका जो पोस्ट है वो स्थायी है, इसको कभी भंग नहीं किया जा सकता। तीनों सेनाओं के संयुक्त संगठनों के प्रशासक वे ही होते हैं। सेनाओं के लिए हथियारों की खरीद जो कि आर्टिलरी होती है, ठीक है, प्रशिक्षण और स्टाफ की नियुक्ति की प्रक्रिया में तालमेल बिठाने का काम भी इन्हीं का ही है। सैन्य कमानों के पुनर्गठन और थिएटर कमानों के गठन की भूमिका भी CDS की ही होती है। अब इनकी यात्रा में क्या प्रोटोकॉल का पालन किया जाता है, यानी कौन-कौन लोग जो हैं इनके साथ में जा सकते हैं और क्या-क्या चीज़ें होती हैं। भारतीय वायु सेना के पूर्व अधिकारियों के मुताबिक, जो कि उन्होंने बताया है कि भारतीय सेना के सबसे बड़े सुरक्षा अधिकारी जो हैं वो, उनके लिए बहुत सख्त प्रोटोकॉल का पालन किया जाता है। क्या वह ये भी कहे जाते हैं, वह कहीं भी जाते हैं अगर, तो उनकी सूचना पहले रक्षा मंत्रालय को दी जाती है। उसके बाद CDS की यात्रा के मामले में भी पीएमओ को सूचना दी जा सकती है।
जब कोई वीवीआईपी जैसे पीएम, रक्षा मंत्री या CDS हेलीकॉप्टर से यात्रा करते हैं तो वायुसेना सुरक्षा के मापदंडों की कड़ाई का पालन किया जाता है। और ये कड़ाई से पालन करने का ज़रूरी भी इसलिए है क्योंकि वो एक बहुत ही, मैं ये कह सकता हूँ, बड़ी पोस्ट पर है। चौपर से आधिकारिक यात्रा पर जाते, जाने पर उनके साथ दो पायलट और स्टाफ ऑफिसर्स होते हैं, यानी उनके साथ दो पायलट होंगे और दो स्टाफ के ऑफिसर होंगे। कई विशेष प्रक्रियाओं का पालन भी किया जाता है जिसमें सबसे अनुभवी पायलट जो होते हैं वो उन हेलीकॉप्टर में रखे जाते हैं और उनको हेलीकॉप्टर उड़ाने का मौका दिया जाता है। क्रू का जो चयन भी है उसको भी ध्यान रखा जाता है। हेलीकॉप्टर पर बैठने से पहले सुरक्षाकर्मी उनके साथ होते हैं और हेलीकॉप्टर के उतरने के बाद जहाँ पे वो पहुँचते हैं उसके बाद वहाँ से सुरक्षाकर्मी जो हैं फिर उनके साथ हो जाते हैं। यानी हेलीकॉप्टर में हो ना हो लेकिन उनसे बैठने से पहले और बैठने के बाद दोनों टाइम पर सुरक्षाकर्मी जो होते हैं वो उनके साथ में होते हैं। तो ये सब पूरी की पूरी बातें हैं।